देखो, बहुत सारे लोग ये सोचते होंगे कि टोयोटा की Veloz और टोयोटा की Avanza दोनों ही एक ही कार है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दोनों ही कारों के अंदर बहुत सारे डिफरेंसेस है, जैसे कि दोनों ही कारों के एक्सटीरियर में चेंजेस करे गए हैं और इंटीरियर फीचर्स भी आपको थोड़े से अलग देखने को मिल जाएंगे। हालांकि टोयोटा Avanza को रीडिजाइन किया और Veloz नाम से उतारा गया ग्लोबल मार्केट में। यहाँ पर एक ट्विस्ट वाली चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, जिस तरह से टोयोटा कंपनी इंडियन मार्केट में मारुति सुजुकी कारों को अपनी बैजिंग लगाकर उतारती आ रही है, सिमिलरली ग्लोबल मार्केट में टोयोटा कंपनी डाइहात्सु नाम की कार कंपनी है, उसकी कारों को बेचती आ रही है अपनी बैजिंग लगाकर। और टोयोटा की Veloz और Avanza दोनों ही रीबैज वर्जन कार है। हालांकि इस कार का ओरिजिनल नाम है जेनिया, जिसको इंडोनेशिया के मार्केट में और बाकी के कंट्रीज में बेचा जाता है जेनिया नाम से। तो इस वीडियो के अंदर मैं टोयोटा की Veloz इस कार के बारे में डिटेल में बात करूंगा। उसके पीछे रीजन ये है कि इसकी जो प्राइस बताई जा रही है वो लगभग छह लाख रुपए बताई जा रही है। हालांकि जिगवेल वेबसाइट पर ये चीजें मेंशन थी, इसके अलावा कार देखो वेबसाइट पर भी ये चीजें मेंशन थी। क्या इसकी कीमत छह लाख रुपए सही में रहने वाली है, उसके बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले डायमेंशंस के बारे में बात कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं इसके डायमेंशंस ertiga के साथ कंपेयर करूंगा क्योंकि दोनों ही कारें सेवन सीटर एमपीवी कारें हैं। Toyota Veloz की लेंथ है four thousand four hundred seventy five millimetre की, जो कि ertiga के मुकाबले अस्सी एम एम ज्यादा है। इसके अलावा इसकी विड्थ है one thousand seven hundred fifty mm की, जो कि ertiga के मुकाबले लगभग पंद्रह एम एम ज़्यादा है। इसके अलावा इसकी हाइट है सेवनटीन हंड्रेड मिलीमीटर की, जो कि ertiga के मुकाबले टेन एम एम ज़्यादा है। तो यहाँ पर टोयोटा की जो Veloz है वो बड़ी है as compare to Maruti Suzuki की ertiga, लेकिन टोयोटा कंपनी ertiga को भी अपनी बैजिंग लगाकर इंडियन मार्केट में उतारने वाली है, जिसको रिसेंटली साउथ अफ्रीका में लॉन्च किया गया, जिसका नाम रखा है रूमियन। वही अगर मैं Veloz के इंजन स्पेसिफिकेशंस की बात करूं तो ग्लोबल मार्केट में इस कार के अंदर दो पेट्रोल इंजन ऑप्शंस दिए जाते हैं, जैसे कि one point three litre four cylinder petrol engine इसके अंदर दिया जाता है, लेकिन इसके अंदर सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन का ऑप्शन आता है। इसके अलावा one point five litre four cylinder petrol engine भी दिया जाता है, जिसके साथ सी वी टी गियरबॉक्स का ऑप्शन दिया जाता है। इसका जो वन पॉइंट फाइव लीटर वाला पेट्रोल इंजन है वो लगभग ertiga के इंजन के बराबर ही पावर आउटपुट प्रोड्यूस कर पाता है। तो यहाँ पर ertiga के इंजन की पावर और Veloz के इंजन की पावर आपको लगभग सेम ही देखने को मिल जाएगी। तो इसकी मदद से आप इसकी कीमत का अंदाजा भी लगा सकते हैं। वही अगर मैं एक्सटीरियर लुक की बात करूँ तो जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन का मॉडल है Veloz का, वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है। इसका जो फ्रंट फीचा है काफ़ी ज़बरदस्त दिखता है और रियर से और साइड से दिखने में काफ़ी ज़्यादा कमाल की दिखती है टोयोटा की Veloz। इसके फ्रंट फीचर में आपको पियानो ब्लैक कलर फिनिशिंग के साथ ग्रिल्स मिलेंगे, जिसके ऊपर ट्राई शेप में पैटर्न्स दिए हुए हैं और इसके जो ग्रिल्स है वो आपको काफ़ी बड़ी देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा लाइटिंग सेटअप के तौर पर आपको फुल एल ई डी हेडलाइट का सेटअप मिलने वाला है। एल ई डी डी आर एल का इस्तेमाल भी आपको Veloz के अंदर देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा साइड प्रोफाइल की बात करूँ तो साइड से भी दिखने में काफी ज्यादा अट्रैक्टिव है। इसका जो स्लोपिंग रूफ लाइन है वो एस यू वी कार की तरह ही लगता है। इसके अंदर आपको बहुत ही जबरदस्त एल ई डी टेल लाइट का सेटअप मिलने वाला है जो कि रात के समय में बहुत ही बढ़िया दिखने वाला है। इसके रियर में roof mounted spoiler, rear wiper और बाकी की चीजें आपको देखने को मिल जाएंगी। इसका एक्सटीरियर लुक तो भाई मुझे पर्सनली बहुत ज्यादा अच्छा लगा, लेकिन इसके इंटीरियर में काफी कमाल के फीचर्स ऑफर करे जाते हैं। जैसे कि इसके इंटीरियर में डैशबोर्ड को काफी ज्यादा नीट एंड क्लीन रखने की कोशिश करी गई है। ड्यूल टोन कलर का थीम इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा एंटरटेनमेंट के लिए बड़ा टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको मिलेगा जो कि स्टैंडिंग पोजीशन में है। ड्राइवर के लिए सेवन इंच का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल भी इस कार के अंदर ऑफर किया जाता है। Multi function steering wheel, automatic climate control, ambient lighting, इसके अलावा वायरलेस स्मार्टफोन चार्जिंग और कनेक्टिविटी के सभी फीचर्स इस कार के अंदर ऑफर करे जाते हैं। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज के बारे में बात कर लेते हैं, वो है सेफ्टी फीचर्स। हालांकि एवेंजा के अंदर उतने एडवांस फीचर्स नहीं दिए जाते जितने कि Veloz के अंदर दिए जाते हैं। Veloz के अंदर आपको टोयोटा के सेफ्टी सेंस ये फीचर देखने को मिल जाएगा, जिसके तहत आप बहुत सारे फीचर्स को एक्सेस कर पाओगे। तो यहाँ पर सेफ्टी के हिसाब से टोयोटा की Veloz Avanza के मुकाबले थोड़ी सी आगे निकल जाती है और इसको डिजाइन ही उसी तरीके से किया हुआ है। तो यहाँ पर सबसे ट्विस्ट वाला पार्ट ये आता है कि टोयोटा कंपनी Veloz को या फिर Avanza को इंडियन मार्केट में उतारेगी या फिर नहीं। सबसे पहली चीज, टोयोटा कंपनी आने वाले समय में ertiga को अपनी बैजिंग लगाकर इंडियन मार्केट में लॉन्च करेगी, जिसको रूमियन नाम से इंडियन मार्केट में बेचा जाएगा। और यहाँ पर Toyota Veloz और Avanza के इंडियन मार्केट में लॉन्च होने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम है। अगर इनको इंडिया में लॉन्च भी किया जाता है तो इनको इंडिया में इंपोर्ट किया जाएगा, जिनकी वजह से इनकी कीमत थोड़ी सी ज़्यादा ही रहेगी। अगर इनकी मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में होती तो इनकी कीमत सात आठ लाख रुपए से शुरू होती बेस मॉडल की एक्स शोरूम प्राइस। लेकिन टोयोटा की तरफ से ये कंफर्म चीज़ें नहीं है, ये आने वाला समय बताएगा टोयोटा कंपनी इन कारों को इंडियन मार्केट में लॉन्च करती भी है या फिर नहीं। लेकिन टोयोटा कंपनी रूमियन को यानी ertiga को इंडियन मार्केट में लॉन्च करने वाली है आने वाले समय में। तो आपको टोयोटा की Veloz ये कार कैसे लगी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ और परिवार वालों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लेना।